और अब बात मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव के उस बयान की जिसके बाद पाकिस्तान में हड़कम मच गया है CM ने CM डॉक्टर मोहन यादव ने अखंड भारत की बात कही और इस पर पाकिस्तान ने तो विरोज जताया ही कॉंग्रेस भी आपती दर्ज करा रही है CM का बयान क्या है और उस पर क्यों मचा है बवाल आई आपको दिखाते CM मोहन यादव के इस बयान पर पाकिस्तान में हड़कम पहे एक कारक्रम के दौरान CM ने कहा था कि हंदोस्तान के खंड दोले पर पाकिस्तान बना है परमात्मा करेगा तो आज नहीं तो कल हम फिर से देश को एक करेंगे अखंड भारत बनाएंगे CM के इस बयान पर पाकिस्तान चड़ गया है पाकिस्तान में देश मंत्राले के प्रवक्ता ने बयान जारी कर विरूज जताया है देश में भी इस बयान को लेकर सियासी बयान बाजी हो रही है CM मोहन यादव के बयान पर किसने क्या कहा ये जानने से पहले आईए सुनते हैं वो बयान जिसमें सीम ने अखंड भारत का किया था आवान हमारी आखों के सामने हो ये समय हमारे सामने आए हम सब आज के उसर पर भगवान ग्राम के मंदिर का बनना ये हमारे लिए निश्यदुरूप से अखंड भारत की दिसा में एक बड़ा कदम हो ये परमात्मा की इच्छा है इस बयान पर पाकिस्तान के आपत्ती पर सीम ने पलटबार भी किया उन्होंने का कि पाकिस्तान लाख अपत्ती जताए लेकिन विस्थापित शरणारतियों के आने से पहले अखंड भारत भी था अधीर के अखंड भारत के हिस्से को लिका राज़ती बज्जाब सिंद अखंड भारत था ही, तो ननकाना साब सहीद जो हमारे अपने आतीत के अखंड भारत के हिस्से अगर रहें, उनको ले करके तो हमारे लिए आज भी हमारा राष्टगान में हम पंजाब, सिंदु, गुजराट, मराथा, सिंदु को अलग थोड़ी छोड़ सकते हैं, तो साभा करने से वो बात समाब तो तो नहीं हो जाएगी, वो तो अपनी जगे इस्थाई रहेगी. सियम मोहन यादव के इस बयान पर पाकिस्तान को मिर्ची लगी ही है, कॉंग्रस ने भी नाराज की जाहिर करती हुए कहा, कि सियम को अंतराश्च्री अमामलों में बयान बादी नहीं करनी चाहिए। पाकिस्तान का बयान आना दुखद है, और यह भी सच है कि डॉक्टर मोहन यादव साहब मद्द पदेश के मुख्यमंत्री है, संयूक्त राश्च्ट संग के महा सच्यू नहीं, उन्हें मद्द पदेश की सीमाओं में रहकर अपनी बात करनी चाहिए। कॉंग्रेस के आपत्ती पर बीजेपी ने पलटवार किया है और कहा है कि मोधी के राज में कुछ भी असंबह नहीं। जैसे मंदिर बना, दारा 370 और 3 तलाग खटा, ये सपना भी पूरा होगा। मुक्य मंद्र जी ने आज कहा है कि परमात्मा चाहेगा तो एक ने एक दिन अखंड भारत बनेगा। अब कांगरस सवार उढ़ा रही, क्या खंड भारत बन ने सकता, भाजपा जूटे सपने दिखा रही। अरे मोधी जी और भाजपा की सरकार जब से देश में बनी है, कुछ भी असंबह नहीं। हर सपने को पूरा करने का काम मोधी सरकार ने किया है। देशवासी ने जो सपना देखा, जो चाह उसे पूरा करने का काम किया है। यूपी के सीम योगी आधितिनात, संग प्रमुप नोहन भागवर समीद कई हस्तियां अखंड भारत की बात कह चुए है और अब नोहन यादाव ने भी अखंड भारत की अलग जगाई है सीम के बयान पर सियाथी घमासान चड़ा है, पाकिस्तान तो विरोज जता ही रहा है कॉंग्रेज भी सवाल उठा रहेगी है प्यूरो रिपोर्ट, न्यूजेटी